ओडिशा के जाजपुन में प्रधार्मंती नरेंद्र मोदी है चले सीधर रुक करते कारक्रम का संबोधित कर रहे हैं स्वक्त प्यम मोदी साथ्यों हम हर गर तक नल से जल पहुंचाने के लिए भी तेजी से काम कर रहे हैं हम गाउं गाउं में महिला स्वयम सहायता समूओं को मदद दे रहे हैं ताकि हमारी बेहने लगपती दीदी बने लगपती दीदी मैं देजबर में तीन करोड लगपती दीदी बनाने के लिए काम कर रहा हूं गाउं गाउं लगपती दीदी बनेगी लेकिन साथियों इंडी घटबंदन के प्रस्टाचारियों को ये पसंद नहीं आ रहा इन लोगों के पास हमारे संकल्पों हमारी सिद्धियां हमारी नीती हमारी निष्टा के जवाब में कुछ नहीं है इसलिए इंडी घटबंदन के लोगों ने अब मोदी पर हमले और बढ़ा दिये ये कह रहे हैं कि मोदी का परिवार नहीं है और कह रहे हैं इसलिए मोदी को हटाना है इंडी घटबंदन के ये परिवार वाधी कहते हैं कि इनकी लड़ाई विचारधारा की लड़ाई है अगर ये वाध कई विचारधारा की लड़ाई हैं तो इंडी घटबंदन वाले जड़ा कान खोल करके सुन लो पैर जमीन पर आ जाएंगे आपकी विचारधारा इंडी अलाइंस की विचारधारा फैमिली फरस्त हैं परिवार प्रथम है मोदी की विचारधारा है नेशन फर्त राष्ट प्रथम ये लोग सिर्व अपने परिवार के लिए ही जीते हैं और मोदी भारत के हर परिवार के लिए खड़ता है खपता है ये परिवार पादी अपने बेटे बेटियों नाती पोतों बाई बतीजों उनके भविचे के लिए उनके फिचर की सोते हैं ये इंडी गड़बंदन भी इसलिए बनाया गया है लेकिन मोदी देश की एक करोड़ों बेटे बेटियों का बहतर भविच बनाने के लिए ड़ता हुआ है इसलिए इंडी गड़बंदन के परिवारवादी कहते हैं उनका लक्ष एकी है मोदी को हटाना है जबकि मोदी का लक्ष है बारत को तीसरी बड़ी आर्फिक ताकत बनाना है भारत को विक्षित बनाना है इन्होंने अपने बच्चों के लिए ही महल बनाये है जबकि मोदी ने अपने गरीब से गरीब परिवार के बच्चों के लिए पक्के घर बनाये है परिवार वादियों ने सत्ता में रहते हुए अपने परिवार की गरीबी हटाई है मोदी के सेवा काल में पचीश करोड परिवार जनों ने खुद को गरीबी से बाहर निकाला है इसलिए मैं कहता हूँ साथ्यों इसलिए मैं कहता हूँ मेरा भारत मेरा परिवार मेरा भारत मेरा परिवार और यही बात इन परिवार बादियों को खटक रही है लेकिन मैं देख रहा हूँ कल से ही देश का हर गरीब हर किसान हर नवजवान हर बहन बेटी कह रही है मैं हूँ मोदी का परिवार मैं हूँ मैं हूँ आप मेरे साथ बोलिए मून मोदी परिवार मून मोदी परिवार मुझे विश्वास है कि भारत के हर परिवार को ससकत करने के लिए आपका आशिरवाद हमें लगातार मिलता रहेगा उडिसा में आप सभी जादा से जादा कमल खिलाएं आप यहां इतनी बड़ी संख्या में आएं इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार सब अपना हमारे उडिसा के उजवल भविश्च के लिए